दोस्तों, जब आप कुछ काम ऐसा करते हो जिसके बारे में आप थोड़ा सा भी केयर नहीं करते, आपको काम करके कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता तो हम लोग उसे स्ट्रेस बोलते हैं। वहीं जब आप कुछ काम ऐसा करते हो जो करके आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो हम उसे पैशन बोलते हैं। तो दोस्तों, आज हम मेरी favourite book start with why से फोर इंपॉर्टेंट लेसन देखने वाले हैं। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला लेसन है go after the things you like इसका मतलब कि उन चीज़ों का पीछा करो जो आपको सचमुच करना पसंद है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी बताता हूँ। दोस्तों, एक मैराथन रेस हो रही होती है और दो दोस्त उस रेस में पार्टिसिपेट करते हैं। रेस खत्म हो जाती है, वहीं जो मैराथन के स्पॉन्सर्स होते हैं, वो सारे पार्टिसिपेंट्स को आइसक्रीम दे रहे होते हैं। तो ये दोनों भी अपना रेस खत्म करते हैं और आइसक्रीम लेने जाते हैं। तो वो लोग देखते हैं कि आइसक्रीम के लिए लाइन बहुत लंबी है, क्योंकि उनसे पहले जो पार्टिसिपेंट्स ने खत्म किया हुआ है, वो लोग भी लाइन में लगे हुए हैं। तो वहीं दूसरा दोस्त पहले दोस्त को बोलता है, यार, चल आइसक्रीम लेने चलते हैं। तो पहला दोस्त दूसरे दोस्त को बोलता है, मगर लाइन तो देख कितनी लंबी है। तो फिर से दूसरा दोस्त रिप्लाई करता है, अरे यार, मगर आइसक्रीम तो मिल रही है हमें फ्री में और हम लोगों ने रेस भी कंप्लीट किया है, चल आइसक्रीम खाते हैं। तो इस पर पहला दोस्त फिर से बोलता है, मगर यार तू लाइन तो देख कितनी लंबी है। तो दोस्तों, इस स्टोरी में हमें दो नज़रिए दिखते हैं। सबसे पहला नज़रिया देखने का यह है कि हम लोग उन चीज़ों को देखें जो हमें एक्चुअल में चाहिए, और दूसरा नज़रिया ये कि हम लोग उन चीज़ों के रास्ते में जो बाधाएँ हैं उनको देख रहे हैं। तो दोस्तों, देखा आपने स्टोरी में कैसे दूसरा दोस्त सिर्फ़ आइसक्रीम को देख रहा था, वहीं पहला दोस्त आइसक्रीम के लिए जो लगी हुई लाइन है उसको देख रहा था। तो दोस्तों, पहला लेसन भी हमें यही सबक देता है कि जो आपको चीज़ें पसंद है उनको हासिल करने के लिए उनके पीछे जाओ। चलिए दोस्तों, अब सेकंड लेसन को भी जानने से पहले एक छोटी सी स्टोरी से ही शुरुआत करता हूँ। दोस्तों एटीन सेंचुरी में यूरोप में एक बहुत खतरनाक बीमारी फैली हुई थी, जिसे हम लोग प्योर पेरल फीवर भी बोलते थे, जिसको हम लोग black death of child bed भी बोलते हैं। और ये बीमारी धीरे धीरे यूरोप में और अमेरिकन कंट्रीज में फैलती जा रही थी। तो दोस्तों, इस बीमारी में हो क्या रहा था कि जो वुमेन थी वो बच्चों को जन्म देती 48 आवर्स के अंदर उनकी डेथ हो जा रही थी। और दोस्तों, ये साल प्रति साल यूरोप में बहुत ज़्यादा फैल रहा था। तो दोस्तों, यही कुछ डॉक्टर्स ने एक ग्रुप बनाया। उन लोगों ने सोचा, यार हमें इसको इन्वेस्टिगेट करना ही पड़ेगा, वरना ये और भी ज़्यादा फैलता जाएगा। तो दोस्तों, वो लोग क्या करते थे कि सुबह उन डेड बॉडीज की ऑटोप्सी करते थे और दोपहर में बाकी अपनी ड्यूटीज, वुमेन को बर्थ दिलाना और बाकी सारे काम करते थे। तो दोस्तों, ओलिवर वेंडल होम्स ने इसका एक एक्सप्लेनेशन दिया अपने अर्ली एटीन हंड्रेड्स में कि जो डॉक्टर्स थे जो सुबह सुबह ऑटोप्सी करते थे, उसके बाद वो लोग हाथ बिल्कुल भी नहीं धोते थे और उसके बाद बेबी डिलीवर करने चले जाते थे। तो इसी से इन्फेक्शन फैल रहा था और जो ये इन सारे डेथ का बहुत बड़ा रीजन था। तो ओलिवर वेंडल होम्स ने डॉक्टर को बोला, यार तुम प्रॉब्लम इधर उधर मत देखो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो तुम ही हो, तुम लोग अपने हाथ ढंग से नहीं धोते हो। और उनकी बातें सुनकर बहुत सारे डॉक्टर्स ने उन्हें क्रेजी बोला और उनकी बात पर किसी ने भी विश्वास नहीं किया। और उसके तीस साल बाद किसी डॉक्टर ने रियलाइज किया कि हाँ, वो बात सच थी, अगर वो लोग ऑटोप्सी के बाद बस अपने हाथ धो लें तो ये सारी चीजें फैलने से रुक सकती हैं। और फिर उसके बाद से बाकी सारे डॉक्टर्स ने अपने हाथ धोने शुरू किए, अपने इंस्ट्रूमेंट स्टेरिलाइज करने शुरू किए और ये बीमारी अपने आप ही चली गई। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि कभी-कभार हम लोग प्रॉब्लम्स को इधर-उधर ढूंढ रहे होते हैं, बल्कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो हम ही होते हैं। इसीलिए हमें हमारे सारे एक्शंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। दोस्तों, अगर हम लोग कोई अच्छा काम करते हैं तो हम लोग उसको बहुत सारे लोगों के सामने अपनी बड़ाइयाँ करते हैं। बट हम लोग जब भी कोई गलत काम करते हैं तो वो किसी को भी नहीं बताते, बल्कि हमें वैसे कामों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी आनी चाहिए। तो दोस्तों, हमारा सेकंड लेसन भी यही है, हमेशा एक बैलेंस्ड इक्वेशन फॉर्म करो। अगर आप कोई अच्छा काम करते हो और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हो तो वही अगर आप कोई बुरा काम करते हो उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू करो। चलिए दोस्तों, थर्ड लेसन पे जंप करते हैं, जो है कि take care of each other. दोस्तों, जब हम लोग दुनिया के बेहतरीन स्पेशल फोर्सेस की बात करते हैं तो definitely US navy seal top three में पक्का आएगा। और दोस्तों, कौन सी चीज है जो नेवी सील को इतना ज्यादा अलग बनाती है, खतरनाक बनाती है, खूंखार बनाती है? दोस्तों, उनकी नेवी सील की ट्रेनिंग। दोस्तों, एक बार एक नेवी सील ऑफिसर को पूछा गया कि नेवी सील का जो एग्जाम होता है इसको क्लियर करने के लिए कैसे कैंडिडेट्स की जरूरत है, आप कौन-कौन सी क्वालिटीज देखते हो? तो उस नेवी सील ऑफिसर ने ये रिप्लाई दिया कि नेवी सील कौन बन सकता है ये तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन नेवी सील कौन नहीं बन सकता ये मैं जरूर बता सकता हूँ। उसने ये बताया कि ट्रेनिंग के टाइम बहुत सारे जाइंट जाइंट लोग आते हैं अपने मसल्स और टैटूज लेके, वो दुनिया को बताना चाहते हैं कि वो लोग कितने टफ होते हैं, मगर उनमें से एक भी इंसान नहीं होता जो ट्रेनिंग कंप्लीट कर पाए। बल्कि ताजुब की बात यह है कि जो लोग ट्रेनिंग कंप्लीट कर पाते हैं उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं और ट्रेनिंग से पहले बहुत ज़्यादा डरपोक भी होते हैं। वो लोग ट्रेनिंग के टाइम बहुत ज़्यादा ठंड से ठिकुर रहे होते हैं, उनकी मेंटल एनर्जी, फिजिकल एनर्जी पूरी तरह चली गई होती है, फिर भी वो लोग कैसे भी अपने अंदर से एनर्जी जुटा पाते हैं जिससे वो अपने साथ वाले की मदद कर पाते हैं, और यही लोग आगे चल के नेवी सील बनते हैं। और दोस्तों, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपके पास कितने मसल्स हैं, आप कितने टफ हो, आप कितने स्मार्ट हो, आप कितने ब्रिलियंट हो, बल्कि इससे फर्क पड़ता है कि आप अपने साथ वाले की मदद कर सकते हो कि नहीं। दोस्तों, कभी-कभार जब हम लोग प्रॉब्लम में होते हैं तो हम लोग ये ढूंढते हैं कि हमारा बाजू वाला या फिर हमारे दोस्त हमारी मदद क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि दोस्तों हमारा बिहेवियर ही वैसा होता है। हम दूसरों को ऐसा बॉडी लैंग्वेज दिखाते हैं कि हमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, मगर अगर हम लोग दूसरों को बोलें कि मेरे को ये प्रॉब्लम है और क्या आप मेरी मदद कर सकते हो, तो डेफिनेटली सारे लोग आपकी मदद करने आ जाएंगे। मगर दोस्तों, इससे पहले आपको दूसरों की मदद करना भी आना चाहिए। अगर आपने दूसरों की मदद की तो डेफिनेटली आपकी भी मदद करने आएगा। तो दोस्तों, थर्ड लेसन यही है कि take care of each other. चलिए दोस्तों, अब फोर्थ लेसन पे चलते हैं। दोस्तों, जब भी हम लोग लीडरशिप की बात करते हैं तो वहाँ महात्मा गांधी और नेल्सन मंडेला का नाम सबसे आगे आता है। दोस्तों, यहाँ हम लोग नेल्सन मंडेला के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, एक बार नेल्सन मंडेला से पूछा गया कि आपकी बेहतरीन लीडरशिप का रीजन क्या है, तो दोस्तों मंडेला ने ये बोला कि मेरे पापा हमारे कबीले के सरदार थे और जब भी वो कोई मीटिंग करते तो वो हमेशा मुझे अपने साथ लेके जाते थे, और मुझे उस मीटिंग से सिर्फ दो चीज़ें याद है। सबसे पहली चीज़, वो मीटिंग में हमेशा सर्कल में सबको बिठाते थे, और दूसरी चीज, वो हमेशा आखिरी में बोलते थे। तो दोस्तों, इसके दो फायदे हैं। सबसे पहला फायदा, जब आप बाकी लोगों को पहले बोल देने दोगे तो उनको भी ये फीलिंग आएगी कि उनकी बातें सुनी जा रही है। और दूसरा फायदा ये कि जब आप सारे लोगों की बात सुन चुके होगे तो आपको सबका पॉइंट ऑफ व्यू पता होगा और आखिर में आप अपनी बात रख सकते हो।
इसीलिए हमेशा दूसरों की बातें सुनो, उन्हें समझो, फिर जाके अपनी बातें रखो। मगर दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जब भी कोई मीटिंग या फिर कोई गैदरिंग होती है तो हम लोग सबसे पहले अपनी बातें सबके सामने रखने की कोशिश करते हैं। हम लोग ये बोलना चाहते हैं कि हम लोग कितने ज़्यादा डोमिनेंट हैं। हम लोग मीटिंग में ज़्यादातर ऐसे रिएक्ट करते हैं कि ये मेरे रिएक्शंस हैं, ये मेरी बातें हैं। अभी आप लोग बोलिए कि आप लोग इससे एग्री होते हो कि नहीं। मगर दोस्तों, ये बिल्कुल ही गलत बात है। तो that's it दोस्तों, यही थी वो चार बेहतरीन लेसन जो मैंने स्टार्ट विद Why book से सीखे हैं। दोस्तों, आपको बताइए कि आपको कौन सा लेसन ज़्यादा पसंद आया। तो दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपको मेरे नेक्स्ट लेसन में। तब तक आप सब अपना ख्याल रखिए। Take care, over and out.